सभी मित्रों को नमस्कार, नमस्ते। bharti_vision_classes पर सबका फिर से स्वागत है। मैंने पिछले class में आपसे कहा था कि मैं अष्टछाप का मास्टर वीडियो लेकर आऊँगा। लो आ गया अष्टछाप का मास्टर वीडियो। इस वीडियो को पूरा पढ़ने के बाद आपको अष्टछाप की सारी समस्या दूर हो जाएगी, यानी अष्टछाप का टेंशन खत्म हो जाएगा। ऐसी हिंदी विषय के हर गवर्नमेंट परीक्षा में अष्टछाप से एक या दो प्रश्न निश्चित आते हैं। तो इस पूरे class को पढ़ने के बाद आपको अष्टछाप की सारी समस्या दूर, यानी कोई भी सवाल आएगा अष्टछाप से आप देखते ही उसे बता देंगे। कुछ विद्यार्थी वीडियो को क्लिक करके तुरंत उसे छोड़ देते हैं। अरे भाई, वीडियो के अंदर तक पढ़ोगे तभी तो आपको समझ में आएगा, इसलिए वीडियो को पूरा पढ़ना, उसके बाद कमेंट करना कि वीडियो आपको कैसा लगा। चलिए प्रारंभ करते हैं अष्टछाप को। प्रारंभ करते हैं अष्टछाप को। अष्टछाप के संस्थापक कौन हैं? तो अष्टछाप के संस्थापक वल्लभाचार्य के पुत्र स्वामी विट्ठलनाथ हैं। यानी अष्टछाप के संस्थापक कौन थे? तो स्वामी विट्ठलनाथ थे। ये किनके पुत्र थे? तो वल्लभाचार्य के पुत्र थे। उसके बाद स्वामी विट्ठलनाथ ने अष्टछाप की स्थापना कब की? तो पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में की। यानी अष्टछाप की स्थापना पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई। किनके द्वारा? तो स्वामी विट्ठलनाथ के द्वारा। स्वामी विट्ठलनाथ किनके पुत्र थे? तो वल्लभाचार्य के पुत्र थे। उसके बाद अष्टछाप भक्ति काल के सगुण काव्यधारा के कृष्ण भक्ति शाखा से जुड़ा हुआ था। यानी अष्टछाप जो था वो भक्ति काल के, यानी आपको हम बताए थे पिछले class में, जो भक्ति काल है, भक्ति काल में दो तरह की काव्य धाराएं चली थी। पहला काव्य धारा था निर्गुण काव्य धारा और दूसरा काव्य धारा था सगुण काव्य धारा। और सगुण काव्य धारा भी दो उपधाराओं में बटी हुई थी। उसमें से एक धारा थी राम भक्ति, क्या थी? राम भक्ति। और दूसरी काव्य धारा क्या थी? तो कृष्ण भक्ति थी। और ये अष्टछाप जो है ये कृष्ण भक्ति से जुड़ा हुआ था। अष्टछाप में कुल आठ कवि थे। कितने कवि थे? आठ कवि थे। और सभी कवि जो थे वे कृष्ण भक्ति शाखा से जुड़े हुए थे, यानी सभी कृष्ण भक्ति शाखा से के ही कवि थे। जिनमें से चार जो कवि थे वे वल्लभाचार्य के शिष्य थे और चार कवि किसके शिष्य थे? तो स्वामी विट्ठलनाथ के शिष्य थे। एक बार फिर से देख लीजिए, अष्टछाप में कितने कवि थे? तो आठ कवि थे, जिसमें से चार कवि किसके शिष्य थे? तो वल्लभाचार्य के शिष्य थे। और चार कवि किनके शिष्य थे? तो स्वामी विट्ठलनाथ के शिष्य थे। अब हम उनको भी देख लेते हैं। वल्लभाचार्य के चार शिष्य कौन कौन थे? तो यहाँ देखिए, कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास और कृष्णदास। ये चारों कवि जो थे वे वल्लभाचार्य के शिष्य थे और सभी कृष्णाश्रयी परंपरा से जुड़े हुए थे। अब देखिए, इनको याद करने का मैंने एक tric कोशिश तो किए हैं, आपको अच्छा लगे तो इस tric का इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि कंफ्यूजन होता है। चार शिष्य वल्लभाचार्य के हैं और चार विट्ठलनाथ के हैं, तो अगर हम चार शिष्यों को अगर जान लेंगे, यानी वल्लभाचार्य के चार शिष्य कौन कौन हैं, तो विट्ठलनाथ का तुरंत याद हो जाएगा। तो इसके लिए हमें tric दिए हैं, इसका इस्तेमाल करके देखिएगा कैसे याद करना है। कुंभ सुर पर कृष्ण गए, कैसे याद करना है? कुंभ सुर पर कृष्ण गए, कुंभ सुर पर कृष्ण गए, कुंभ सुर पर कौन गए? तो कृष्ण गए। कुंभ से कुंभन दास, सुर से सूरदास, पर से परमानंद दास और कृष्ण से कृष्णदास। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो एक बार फिर से ट्राई करते हैं। कुंभ सुर पर कृष्ण गए, कैसे याद करना है? कुंभ सुर पर कृष्ण गए, कुंभ से कुंभन दास, सुर से सूरदास, पर से परमानंद दास और कृष्ण से कृष्णदास, यानी कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास और कृष्णदास। ये क्या थे? ये अष्टछाप के कवि थे और सभी वल्लभाचार्य के शिष्य थे। अब आगे देखते हैं स्वामी विट्ठलनाथ के वो चार शिष्य कौन कौन हैं। तो गोविंद स्वामी, छीत स्वामी, चतुर्भुज दास और नंद दास। कौन कौन हैं स्वामी विट्ठलनाथ के चार शिष्य? तो गोविंद स्वामी, छीत स्वामी, चतुर्भुज दास और नंददास। आगे अष्टछाप के कवियों का काव्य विषय क्या होता था? कृष्ण लीला और कृष्ण गान था। यानी अष्टछाप के जितने भी कवि थे सभी का काव्य विषय जो था वो काव्य का विषय क्या था? तो कृष्ण लीला था और कृष्ण भगवान का गान करना था। उसके बाद अष्टछाप के कवियों की जो भाषा थी, ऐसी कवियों की भाषा सबकी ब्रज थी, लेकिन अष्टछाप के कवियों में भाषा के जो धनी कवि थे वो कौन थे? सूरदास थे। अष्टछाप के अधिकतर कवियों की भाषा ब्रज ही रही, परंतु अष्टछाप के कवियों में भाषा के धनी जो थे वे कौन थे? तो वे सूरदास थे।
आगे है अष्टछाप के कवियों में सबसे प्रथम और सबसे ज्येष्ठ, ज्येष्ठ का मतलब होता है सबसे बड़े, तो कौन थे? कुंभन दास थे। यहाँ से प्रश्न दोनों से आता है, यानी अष्टछाप के कवियों में सबसे प्रथम और सबसे ज्येष्ठ कौन थे? तो कुंभन दास। और अष्टछाप के कवियों में सबसे कनिष्ठ यानी सबसे छोटे कौन थे? नंददास थे। ये दोनों में कनेक्शन है, इसको याद कर लेना, परीक्षा में आता है। अष्टछाप के कवियों में सबसे बड़े और सबसे प्रथम कुंभन दास और सबसे छोटे तो नंददास। सबसे बड़े का बात हो यानी ज्येष्ठ का बात हो तो कुंभन दास होंगे, और सबसे छोटे यानी कनिष्ठ का बात हो तो नंददास। इसे याद कर लेना। उसके बाद देखिए अष्टछाप के कवियों में पिता पुत्र कौन थे? तो पिता पुत्र जो थे वे कुंभन दास और चतुर्भुज दास थे। याद, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में आता है कि अष्टछाप में कौन कौन से कवि पिता पुत्र थे, तो इससे प्रश्न कई बार कई गवर्नमेंट परीक्षा में आ चुका है, तो इसको भी आप ध्यान से देख लेना। यहाँ दोनों टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है। कैसे याद करना है? तो पिता पुत्र जो थे वो कुंभन दास और चतुर्भुज दास थे। कौन कौन थे? कुंभन दास और चतुर्भुज दास थे। इनके बीच पिता पुत्र का नाता था, यानी कुंभन दास जो थे वे चतुर्भुज दास के क्या थे? पिता थे। कुंभन दास क्या थे? तो चतुर्भुज दास के पिता थे। आगे है साहित्य रचना की उत्कृष्टता की दृष्टि से अष्टछाप के सबसे सर्वश्रेष्ठ कवि कौन थे? तो वे सूरदास थे। कौन थे? सूरदास थे। इसीलिए इनको अष्टछाप में साहित्य रचना में भाषा का धनी कवि भी कहा गया था। उसके बाद फिर है साहित्य रचना की उत्कृष्टता की दृष्टि से नंददास थे, वे सूरदास के बाद दूसरे कवि थे। यानी साहित्य रचना की उत्कृष्टता की दृष्टि से सूरदास का स्थान पहला था और नंददास का दूसरा था। उसके बाद है कृष्ण के संपूर्ण लीलाओं के रचना करने वाले कवि, यानी कृष्ण भगवान के संपूर्ण लीलाओं के रचना करने वाले कवि कौन थे? तो सूरदास थे। कौन थे? सूरदास थे। यानी सूरदास पहले कवि थे जिन्होंने भगवान श्री कृष्ण के संपूर्ण लीलाओं का वर्णन किए। आगे है अष्टछाप के प्रथम कवि कौन थे? कुंभन दास। कौन थे? कुंभन दास थे। प्रथम कवि भी थे और सबसे बड़े भी थे, यानी ज्येष्ठ भी थे।
आगे है अष्टछाप के कवियों में वात्सल्य रस का सम्राट कौन थे? तो अष्टछाप के कवियों में वात्सल्य रस का सम्राट यानी वात्सल्य रस का सर्वश्रेष्ठ कवि कौन थे? सूरदास थे। कौन थे? सूरदास थे। इनको वात्सल्य रस का सम्राट भी कहा जाता है। सूरदास को वात्सल्य रस का सम्राट भी कहा जाता है। परीक्षा में इससे प्रश्न आ चुका है कि भक्ति काल का वह कौन सा कवि है जो वात्सल्य रस का सम्राट है? तो सूरदास। आगे है अष्टछाप के कवियों में उदंडता के लिए जो प्रसिद्ध थे वे कौन थे? छित स्वामी। छित स्वामी जो थे वे एक समय उदंडता के लिए बहुत ही प्रसिद्ध थे। तो इससे भी प्रश्न आता है कि अष्टछाप का वह कौन सा कवि है जो उदंडता के लिए प्रसिद्ध था? तो कौन? तो छित स्वामी। आगे है परमानंद दास। परमानंद दास अष्टछाप के वह कवि थे जिनका एक मनोहरी गान यानी युग लीला का एक पद सुनकर उनके गुरु यानी वल्लभाचार्य कई दिनों तक बेहोश रहे थे। यानी परमानंद दास किनके शिष्य थे? तो वल्लभाचार्य के शिष्य थे। तो उन्होंने अपनी युगल लीला का एक पद वल्लभाचार्य को सुनाया था, जिसको सुनकर वे कई दिनों तक बेहोश पड़े रहे। ये भी बहुत ही प्रसिद्ध है क्योंकि इससे प्रश्न परीक्षा में आ चुका है कि वल्लभाचार्य मतलब बेहोश जो हुए थे किनके गान को सुनकर, तो परमानंद दास। अरे परमानंद दास ने एक अपने युगल लीला का एक पद वल्लभाचार्य को सुनाया था, जिसे सुनने के बाद वे कई दिनों तक बेहोश रहे थे। आगे है अष्टछाप के कवियों में सबसे काव्य शास्त्रीय कवि कौन थे? तो नंददास थे। यानी अष्टछाप के कवियों में सबसे काव्य शास्त्रीय कवि कौन थे? तो वे नंददास थे। उसके बाद अष्टछाप का जड़िया कवि किनको कहा गया है? तो अष्टछाप का जड़िया कवि भी नंददास को ही कहा गया है। अष्टछाप का जड़िया कवि नंददास को ही कहा गया है। यानी नंददास अष्टछाप के जड़िया कवि हैं और अष्टछाप में काव्य शास्त्रीय के मामले में सबसे आगे भी हैं। आगे है अष्टछाप के कवियों में संगीतज्ञ और गवैये कवि कौन थे? तो गोविंद स्वामी थे। इसको भी याद कर लेना है। यानी अष्टछाप में वह कौन सा कवि है जो संगीतज्ञ भी था और बहुत ही अच्छा गाता भी था? तो वह गोविंद स्वामी था। उसके बाद गोविंद स्वामी का गान सुनने के लिए एक बार तानसेन भी उनके यहाँ आए थे। ये भी प्रसिद्ध है, गोविंद स्वामी से जुड़ा हुआ है कि गोविंद स्वामी, यहाँ तक गोविंद स्वामी में थोड़ा सा वह छूट गया है तो इसको गोविंद स्वामी पढ़िएगा। तो गोविंद स्वामी का गान सुनने के लिए एक बार तानसेन भी उनके यहाँ उपस्थित हुए थे।
अब हम यहाँ अष्टछाप के सभी कवि को देखेंगे और उनकी रचनाओं को देखेंगे। तो पहला क्या है? कुंभन दास। पहले कवि कौन है? कुंभन दास, जिनका जन्म चौदह सौ अड़सठ ईस्वी में हुआ था। कहाँ पर? तो जमुनावतो नामक स्थान पर हुआ था और मृत्यु पंद्रह सौ नवासी ईस्वी। ये क्या है? अष्टछाप के प्रथम कवि हैं और सबसे बड़े भी हैं। आगे कुंभन दास अष्टछाप के प्रथम और ज्येष्ठ कवि थे। ये किनके शिष्य थे? तो वल्लभाचार्य के शिष्य थे। इनके सात पुत्र थे, जिनमें से इनके छोटे पुत्र जो थे चतुर्भुज दास थे। ऊपर हम पढ़े भी थे ऊपर की स्लाइड में कि अष्टछाप के वे कौन से कवि हैं जिनके, जिनमें पिता पुत्र का नाता है, तो वे कौन थे? कुंभन दास और चतुर्भुज दास थे। तो कुंभन दास के सात पुत्र हुए। सात पुत्रों में जो सबसे छोटे पुत्र चतुर्भुज दास थे, वे भी अपने पिता का ही अनुसरण किए और उनके ही आधार पर उन्होंने भी क्या किया? कृष्ण भक्ति अपने काव्य का विषय बनाया। आगे है, अकबर के सिकरी निमंत्रण निमंत्रण पर इन्होंने कहा था, यानी अकबर ने कुंभन दास को सिकरी में निमंत्रण भेजा था सिकरी के लिए, परंतु ये एक पद उसके लिए कहे थे, यानी वो नहीं गए थे। उन्होंने पद क्या गाया था? संतन को कहाँ सिकरी सो काम। ये किनको लिखावा भेजे थे? तो अकबर को भेजे थे कि संतन को कहाँ सिकरी सो काम। ये किनसे जुड़ा हुआ है? कुंभन दास से जुड़ा हुआ रच, ये पद है। ये कब कहे थे? तो अकबर ने उनको सिकरी में निमंत्रण दिया था, पर उन्होंने क्या कहा था? संतन को कहा सिकरी सो काम। ये प्रसिद्ध कथन है, कई बार परीक्षा में आ भी चुका है। दूसरे कवि हैं सूरदास। कौन है? सूरदास। तो सूरदास का जन्म तो आपको पता ही है, चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी दिल्ली के सिहिग नामक स्थान पर। कुछ विद्वान रुनकता भी मानते हैं, तो आपको रुनकता और सिही दोनों याद रखना है। मृत्यु इनका कहाँ हुआ था? तो पारसोली में। कब? पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। आगे चलते हैं। सूरदास कृष्णाश्रयी शाखा के सबसे प्रसिद्ध कवि थे। सूरदास के गुरु कौन थे? वल्लभाचार्य थे, यानी सूरदास वल्लभाचार्य के शिष्य थे। उसके बाद सूरसागर, साहित्य लहरी, सूरसारावली, ये तीनों बहुत ही प्रसिद्ध है और इसी से प्रश्न आता है भी परीक्षा में, यानी सूरसागर, साहित्य लहरी और सूरसारावली इनका प्रसिद्ध रचना है।
आगे सूरदास को स्वामी विट्ठलनाथ ने पुष्टि मार्ग का जहाज कहा, यानी सूरदास को स्वामी विट्ठलनाथ ने पुष्टि मार्ग का जहाज कहा। किसने कहा? सूरदास ने कहा। क्योंकि जब ये इनका मृत्यु हुआ था तो विट्ठलनाथ ने कहा था पुष्टि मार्ग का जहाज जात है, जो लियो सो ले लो, यानी इनको पुष्टि मार्ग का जहाज कहा था। किसने? विट्ठलनाथ ने। तो सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज भी कहा जाता है। उसके बाद सूरदास वात्सल्य रस के क्या हैं? सम्राट हैं। इसे याद कर लेना, सूरदास क्या हैं? वात्सल्य रस के सम्राट हैं। आगे सूरदास कृष्ण भक्ति शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं। सूरदास कृष्ण भक्ति शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं। यानी भक्ति काल में जब सगुन धारा में कृष्ण भक्ति धारा आती है तो सबसे पहले किनका बात होता है? तो सूरदास का ही बात होता है, क्योंकि सूरदास कृष्णाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं। अगले कवि हैं परमानंद दास। कौन है? परमानंद दास। इनका जन्म चौदह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था कन्नौज उत्तर प्रदेश में, और मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। ये क्या थे? जाति के कान्यकुब्ज थे, यानी कान्यकुब्ज श्रेणी में आते हैं जाति में। उसके बाद ये किनके शिष्य थे? तो वल्लभाचार्य के शिष्य थे। एक बार फिर से देख लेंगे, इनका जन्म चौदह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था, मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। ये कान्यकुब्ज जाति के थे, ये वल्लभाचार्य के शिष्य थे। उसके बाद इनका युगल लीला का, ये हम आपको भी बता चुके हैं, ऊपर में भी बताए थे। इनका युगल लीला का एक गान सुनकर इनके गुरु स्वामी स्वामी वल्लभाचार्य कई दिनों तक क्या रहे? बेहोश रहे। कई दिनों तक बेहोश रहे। आगे है परमानंद सागर, इनकी प्रसिद्ध रचना है। परमानंद सागर इनकी प्रसिद्ध रचना है और इनका निवास स्थान कहाँ था? तो सुरभि कुंड था। परमानंद दास का निवास स्थान सुरभि कुंड था। अगले कवि हैं कृष्णदास। इनका जन्म कब हुआ था? चौदह सौ पंचानवे ईस्वी। कहाँ? चिलोत्रा गुजरात में। मृत्यु पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी। मृत्यु कितना हुआ था? पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी। कृष्णदास शूद्र जाति के थे। शूद्र मतलब छोटे जाति ने निम्न वर्ग के थे, यानी चमार जाति के थे। इनका निवास स्थान कहाँ था? तो विलछु कुंड था। कहाँ था? विलछु कुंड था।
आगे, इन्होंने एक बार मीराबाई का अपमान भी किया था, यानी कृष्णदास ने एक बार मीराबाई का अपमान भी किया था। इनकी रचनाएं जो प्रसिद्ध हैं वे कौन-कौन से हैं? तो जुगल चरित्र, प्रेम तत्व, इनकी कुछ रचनाएं हैं जो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। कौन-कौन? जुगल चरित्र और प्रेम तत्व, इनकी रचनाएं क्या हैं? बहुत ही प्रसिद्ध हैं। अगले कवि हैं गोविंद स्वामी। कौन है? गोविंद स्वामी। इनका जन्म कितना हुआ था? पंद्रह सौ पाँच ईस्वी में। कहाँ? आंतरी भरतपुर। मृत्यु कितना हुआ था गोविंद स्वामी का? तो पंद्रह सौ पचासी ईस्वी। ये जाति के क्या थे? तो ब्राह्मण थे। जाति के क्या थे? ब्राह्मण थे। ये स्वामी विट्ठलनाथ के शिष्य थे। ये स्वामी विट्ठलनाथ के शिष्य थे। और क्या, ये पक्के गवैये थे, यानी संगीतकार थे। गोविंद स्वामी पक्के गवैये और संगीतकार थे। और एक बार इनका संगीत सुनने के लिए कौन इनके यहाँ उपस्थित हुए थे? तो तानसेन। तानसेन को संगीत के क्षेत्र में बहुत महान माना जाता है। तो वे भी इनका जब तारीफ सुने तो ये भी इनका संगीत सुनने के लिए इनके पास आए थे। तो गोविंद स्वामी पक्के गवैये और संगीतकार थे। अगले कवि हैं छीत स्वामी। कौन है? छीत स्वामी। इनका जन्म पंद्रह सौ एक ईस्वी, मृत्यु पंद्रह सौ पचासी ईस्वी। ये माथुर चौबे जाति के थे, यानी किस जाति के थे? माथुर चौबे जाति के थे। इनके लिए जो प्रसिद्ध है, इनसे अगर प्रश्न आता है तो वो प्रसिद्ध है ये इनकी उदंडता, क्योंकि परीक्षा में इसी से सवाल आता है ये अष्टछाप का वह कौन सा कवि है जो अपनी उदंडता के लिए प्रसिद्ध है, तो वह कौन सा कवि है? छीत स्वामी। कौन सा? छीत स्वामी। अगले रचनाकार हैं, यानी अगले कवि जो हैं अष्टछाप के, वे कौन हैं? चतुर्भुज दास हैं। इनका जन्म पंद्रह सौ तीस ईस्वी, मृत्यु पंद्रह सौ पचासी ईस्वी। ये किनके पुत्र थे? तो सबको जान गए, कुंभन दास के पुत्र थे, यानी अष्टछाप के पहले कवि कुंभन दास के पुत्र थे। अष्ट, आप बताइए कुंभन दास के कितने पुत्र थे? सात, जिनमें सबसे छोटे कौन थे? यानी चतुर्भुज दास थे। इनकी कुछ रचनाएं जो प्रसिद्ध हैं वो कौन कौन से हैं? तो द्वादशयत, हितजू को मंगल और भक्ति प्रताप है। ऐसी चतुर्भुज दास से जो सवाल आता है, ज़्यादा यही सवाल आता है कि अष्ट अष्टछाप में वह कौन कौन से कवि हैं जिनके बीच पिता और पुत्र का नाता है। ये प्रश्न निश्चित आता है परीक्षा में।
तो आपको याद कर लेना है, यानी कुंभन दास और चतुर्भुज दास को याद कर लेना है। यानी दास बंधु, यानी दास दास दोनों में लगा हुआ है तो दास को याद कर लेना है। यानी अष्टछाप में जिसके अंत में दास हैं वे समझिए पिता पिता और पुत्र के नाता में हैं। अब अष्टछाप के स्लाइड के जो अंतिम कवि हैं, यानी अष्टछाप के जो अंतिम कवि हैं नंददास, जो अष्टछाप के सबसे छोटे कवि हैं। इनका जन्म कितना में हुआ था? पंद्रह सौ तैंतीस ईस्वी, मृत्यु पंद्रह सौ छियासी ईस्वी। ये जाति के क्या थे? तो ये जाति के ब्राह्मण थे। क्या थे? ब्राह्मण थे। इनका निवास स्थान क्या था? तो मानसी गंगा था। कहाँ था? मानसी गंगा था। ये विट्ठलनाथ के शिष्य थे। इनके शिष्य थे? विट्ठलनाथ के शिष्य थे। और अष्टछाप के सबसे कनिष्ठ कवि थे। क्या थे? अष्टछाप के सबसे छोटे कवि थे। और नंददास को जड़िया कवि भी कहा गया है। इसको याद कर लेना, अष्टछाप में किसे जड़िया कवि कहा गया है? तो नंददास को कहा गया है। मित्रों, अभी अष्टछाप का सीरीज चल रहा था। मुझे उम्मीद है कि आपको अष्टछाप जिस प्रकार हम पूरा डिटेल्स आपको बताएं, आपको अष्टछाप का वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो जितना हो सके शेयर कर देना, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जब मैं अगली वीडियो लेकर आऊँ तो तुरंत वह आपके पास पहुँचे। तब तक के लिए धन्यवाद।